स्वाहा शब्द का उपयोग हवन में कई बार किया जाता है। क्या कभी आपके दिमाग में सवाल आया कि स्वाहा क्यों बोला जाता है? आइए मैं इसका जवाब देता हूं, लेकिन इससे पहले एक सलाह देना चाहता हूं कि हिंदी में एक मुहावरा है, सब तहस नहस हो गया, सब कुछ स्वाहा हो गया। वहां पर स्वाहा मतलब एक नकारात्मक तरीके से लिया जाता है, लेकिन यहां पर स्वाहा का मतलब नकारात्मक भाव में नहीं है। सनातन धर्मों में स्वाहा एक देवी का नाम है। राजा दक्ष प्रजापति की बेटी थी और इन्होंने अग्निदेव से शादी की थी। तब स्वाहा देवी को वरदान था कि जब भी कोई मनुष्य देवता कोई भी चीज अग्निदेव के सहारे हवन में पहुंचाना चाहता है तो वो देवताओं तक तब तक नहीं पहुंचेगी जब तक स्वाहा का नाम नहीं लिया जाएगा। इसी कारण जब भी कोई मंत्र का उच्चारण किया जाता है तो मंत्र के अंत में स्वाहा बोलते हुए अग्निदेव के अंदर वो चीज दी जाती है। ये हमारे भारत की एक मनगढ़ंत कहानी नहीं है, ये हमारे भारत का इतिहास है। इस वीडियो को और लोगों तक शेयर करो ताकि लोगों को भी ये स्वाहा शब्द का नकारात्मक भाव से नहीं, सकारात्मक भाव से ले। नमस्कार।